अरे यार दोस्तों, ये जो कुछ नमूने मुझ पे चिल्ला रहे हैं ना कि fake review fake review type का, मैं आपको ये बता दूं कि आप जाके ट्विटर ट्विटर को आप फॉलो करते हो या नहीं, एक बात बोल रहा बोल रहा हूँ मैं, सीधा बात करते हो या नहीं। अगर करते हो ना तो जाके देखो कि ट्विटर पे वो एक एक या तीन चार रिव्यूज़ देखने को मिले बोनस एपिसोड के मुन्ना भैया को लेके। वो रिव्यू मैंने दिया है, मैंने ये बोला क्या उस रिव्यू में जाके देख लो एक बार मेरा एक्सपीरियंस कैसा था, मुझे पसंद आया या नहीं। बात वो है कि इसका रिलीज़ टाइम जो है मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, लेकिन ये भी देखा करो कि कौन से बंदे ने क्या बोला। मैंने क्या मेरा रिव्यू दिया, मैंने एक्सपीरियंस मेरा कैसा था इस एपिसोड को लेके बोला क्या कि मतलब फेक रिव्यू ये मैंने पहले भी बोला ये क्रिटिक रिएक्शन है। अब मुझे नहीं पता उन लोगों को कैसे मिल गया एपिसोड, और आजकल चलता है दो नंबरी, तो मैं भी मिला होगा और बहुत ट्रस्टवर्दी एपिसोड रिव्यू था वो, जाके देख लेना। उन्होंने ट्विटर पे जो कुछ बोला है मुन्ना भैया को लेके ही उन लोगों ने हाईलाइट किया है वो, क्योंकि उनको mirzapur4 लाना है। एनीवेज चलो वो टॉपिक बाद में बात कर लेते हैं। जो लोग मुझे पूछ रहे हैं कि भाई कहाँ पे आया, आप क्यों झूठ बोल रहे हो ऐसा वैसा, झूठ तो नहीं बोला मैंने पहली बात, वो ट्विटर रिव्यू था। अब ट्विटर पे रिव्यूज़ आए, वो सच्चे थे झूठे थे मुझे पता नहीं। एनीवेज मैं मेरा जो रिव्यू है एपिसोड रिलीज़ होने के बाद दे दूंगा, पर्सनल ओपिनियन वाला। एनीवेज अभी एट प्रेजेंट उन्होंने सिर्फ ये बोला है तीस तारीख को आएगा, कब आएगा वो बोला नहीं गया है, लेकिन according to the trustworthy reports दोपहर के बारह बजे वो लोग अपलोड करने वाले हैं एपिसोड को, ऐसा बोला जा रहा है। अब हो सकता है भाई और एक मजाक करे हमारे साथ, प्राइम वीडियो वैसे भी मजाक ही करते आया है, उनका कोई भरोसा नहीं टाइमिंग क्या है, बट बारह बजे का अपडेट देखने को मिला है। तो इंतज़ार कीजिए दोस्तों बारह बजे दोपहर का, उससे पहले भी आ जाएगा तो मैं इन्फॉर्म कर दूंगा, बट एट प्रेजेंट तो वही दिख रहा है। या फिर अगर सुबह कुछ अलग इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, अब उनको तो उतना अकल चाहिए था कि उन लोगों ने रिलीज़ कर देना चाहिए था। और फिर तो ट्विटर पे भी रिव्यूज़ आए, उनको नहीं बोलते हो आप फेक फेक। चलो बारह बजे का इंतज़ार करते हैं।